एक तरफ उत्तर प्रदेश में अयोध्य विवात को लेकर सियासी पारा जड़ा हुआ है वह यह बद्रीनाद को लेकर दारूल उलुम के मुफ्ती ने विवादित बयान देकर नई बहस शेड़ दी है मौलाना अब्दुललतीफ ने दावा किया है कि बद्रीनाद असल में बद्रूदीन शाह है और यह मुसल्मानों का धार्मिक स्थल है इसलिए हिंदूों को इसे मुसल्मानों के हवाले कर देना चाहिए वह उनके इस बयान पर अब सियम योगी ने तीखी प्रतीक रिया दी है दरसल दारूलूम के एक मुफ्ती अब्दुललतीफ को यह जानकारी मिली थी कि बद्रीनाद के आसपास उत्राखंड रक्षा अभियान दल नाम की संस्था एक अभियान चला रही है जिसके तहर बद्रीनाद के आसपास रहने वाले मुसल्मानों से कहा जा रहा है कि अगर म मुसल्मानों को बद्रीनाद में रहना है तो उन्हें गंगा जल पीना पड़ेगा इस बात में कितने सच्चाई है यह जाने बिना ही मौलाना अब्दुललतीफ भड़क उठे और उन्होंने कहा कि उत्तराखंड रक्षा दल भियान से जुड़े लोग अनपड है उन्हें बद्रीनाद को मुसल्मानों के हवाले करें वह उनके इस बयान की कड़ी आलोचना हो रही है मुसलिम धर्मगुरू खालिद रशीद पिरंगी महली ने भी उनके बयान को बेकार की बात बताया है पिरंगी ने कहा कि ऐसी बयान बाजी करने वालों खिलाफ कड़ी कारवाई करनी चाहिए वह यूपी के सीएम आदित्तिनाथ योगी ने भी इस तरह की बयानों को विक्रित सोच का नतीजा बताया योगी ने कहा कि जिसने भी भावनाओं को भड़काने वाली बात कही है उसे खिलाब सक्त एक्षन लिया जाएगा डिबिलाइप की रिपोर्ट